हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है, डेली ग्यारह बजे आपके लिए एक शानदार सेशन आता है और उस सेशन में जो मैं आपको करा रहा हूं आज, वो एनटीपीसी सीबीटी वन में छह फेज तक पूछे गए प्रश्नों के कैसे आपके जवाब होंगे, क्या आप तैयार हैं और किस तरह से पेपर में प्रश्न पूछे गए। हालांकि ये आश्चर्यजनक बात है और वो मेहनत जो एनालिसिस के टाइम हम लोगों ने की वो अब काम आ रही है कि मैंने हर एक क्वेश्चन को प्रॉपर लिखा, जिससे कि मैं आपको एक प्रॉपर क्वेश्चंस करा पा रहा हूं जो दो हज़ार इक्कीस में पूछे गए हैं एनटीपीसी सीबीटी वन में, क्योंकि अभी तक कोई पेपर नहीं आया है, लेकिन उसके बावजूद सारे प्रश्न आपके वही एग्जाम के हैं जो इतने सारे पेजेस में बनाए गए थे, है ना। तो सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाइए, वीडियो को शेयर वेयर कर दीजिएगा, ये आपका सबसे पहला और <laughs> बढ़िया काम होना चाहिए, है ना। तो सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाओ और वीडियो को शेयर कर दो फटाफट, है ना। साथ के साथ अगर आप मेरे साथ डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं, कंप्लीट कोर्स, क्योंकि आने वाला समय आपको मैं बता देना चाहता हूं आपका सीईटी का एग्जाम होगा, common eligibility test, all government exam के लिए ये एग्जाम होने वाला है। तो I am preparing, है ना, मैं इसके लिए प्रिपेयरिंग करा रहा हूं, प्रिपरेशन आपको करा रहा हूं, तो कृपया करके अभी जुड़ोगे तब जाके चीजें कंप्लीट होंगी और आप अपने, अपने आप को एक सुदृढ़ स्थिति में पा पाओगे, है ना। क्योंकि जरूरी है एक बेहतर पोजीशन में होना, क्योंकि अगर आप उस फेज में रहोगे कि जहां आपको कॉन्फिडेंस गेन करने के लिए लॉट ऑफ प्रैक्टिस की आवश्यकता होगी तो वो आप कर सकते हो, लेकिन सबसे जरूरी चीज बेसिक्स क्लियर करना, हर एक टॉपिक क्लियर करना। तो मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में जुड़ो, ये आपको रिजल्ट देगा, इतना मैं कह सकता हूं। डेफिनेटली ये आपको रिजल्ट देने वाला है। मेरा नया फाउंडेशन बैच है Unacademy पर, एसएससी कैटेगरी में ये चलता है। आपको एक फायदा बता देता हूं कि जैसे ही आप मैथ का कोर्स लोगे तो आपको मैथ के साथ साथ रीजनिंग, जीके और इंग्लिश के भी कंप्लीट फाउंडेशन बैच मिलने वाले हैं, जितनी भी फैकल्टी है उन सभी का उसी फीस में, ठीक है डियर। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, चीजों को अच्छा बनाने के लिए और एक बेहतर विकल्प आपके पास है जिससे कि सभी फैकल्टी के साथ आप एक साथ पढ़ सको। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है जिससे कि आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाओ और डिस्काउंट आपको प्रॉपर मिल जाए। साथ के साथ में आपको कॉम्बो लेना है तो भी आप ले सकते हो, अन्यथा आपको एसएससी एग्जाम की आवश्यकता है और रिडीम कर लेना अपने पॉइंट्स को, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी मिल जाएं। ये ऑफर अभी चल रहा है, अगर आप एक साल का लेंगे तो चार महीने का आपको फ्री मिलेगा और दो साल का लेंगे तो भी आपको चार महीने का फ्री मिलेगा। अन्य किसी भी कैटेगरी में अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो वहां भी आपको इस ऑफर का लुत्फ मिलने वाला है।
और साथ के साथ डेली ग्यारह, डेली रात को आठ बजे एक प्यारा सा सेशन होता है। आप सभी विद्यार्थी अगर वाकई में अपने आप को एक बेहतर स्थिति में पाना चाहते हैं प्रैक्टिस के पर्पज से, तो इस सेशन को कभी मिस मत करना। क्या आप इस सेशन को डेली ले रहे हो? धीरे धीरे अब बहुत सारे बच्चे पढ़ने पर आ गए हैं। अगर आप नहीं पढ़ोगे तो काफी पीछे चले जाओगे। मैं इस कैच द मैथ के माध्यम से group D, SSC CGL, NTPC CBT two सबकी प्रिपरेशन कराना मैंने शुरू कर दिया है। तो अगर आप अभी नहीं लग रहे हो पढ़ाई में तो फिर आप पीछे तो जाने वाले हो, क्योंकि चीजें तो समय के हिसाब से चलती रहती हैं, है ना। डेली एक पेपर मैं Unacademy पर आपको करवाता हूं, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। प्लीज नोटिफाई योरसेल्फ, अपने आप को नोटिफाई कर लेना। साहिल टेन कोड लगाकर फ्री प्लान में मेरी प्रोफाइल में जाना है। एसएससी एग्जाम में मेरा क्लास चलता है, स्पेशल क्लास चलता है। साहिल खंडेलवाल को सर्च करके फॉलो करके 8 पीएम वाली क्लास देख लेना और मुझे फॉलो कर लोगे तो आपको नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। और किसी भी क्लास को देखने से पहले यहां एक नोटिफाई मी का ऑप्शन आता है, तो नोटिफाई योरसेल्फ, अपने आप को नोटिफाई कर लेना लिंक पे जाकर। साढ़े बारह बजे क्रैक द मैथ होगा आज। साथ के साथ जो भी विद्यार्थी भर्ती बढ़ चुकी है ग्रामीण बैंक की, ग्रामीण बैंक के बारे में आप लोगों को बहुत सारी इंफॉर्मेशन नहीं होगी। मैं आज दो बजे आपके लिए एक प्यारा सा इवेंट करने वाला हूं कि क्या ये एग्जाम एक अटेम्प्ट में क्रैक हो सकता है। अगर मैं एग्जाम के लेवल की बात करूं प्रीलिम्स की, तो प्रीलिम्स का लेवल है, आप में से जो भी विद्यार्थी यहां पढ़ रहा है वो पेन नहीं चलाएगा भाई, ऐसा ऐसा लेवल आता है, वो पेन नहीं चलाएगा मैथ्स में, ये गारंटी है मेरी। चीजें कुछ सीखने की होती है, वो सब मैं बताऊंगा। तो आज दो बजे इस पर चर्चा करने वाला हूं और कैसे करेंगे एक ही अटेम्प्ट में क्रैक वो बताऊंगा। अच्छा भाई, कल बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए, आप लोगों के लिए और आपके भविष्य के लिए। एक सरप्राइज जो आप सभी लोगों के लिए आने वाला है कल सुबह 11 एम पर। एक बेहतरीन शुरुआत होगी। क्या होगा अभी तक कोई ढंग से गैस नहीं कर पाया है। ये होने वाला है बेहतरीन आप लोगों के लिए। मैं चाहूंगा कि मैक्सिमम स्टूडेंट लाइव आए और इस चीज को शेयर जरूर करिएगा आप लोग, जिससे कि मुझे भी अच्छा लगे, है ना, थोड़ा सा, क्योंकि फिर आपको तो अच्छा लगने वाला है, जो कि मैं बताऊंगा कि कैसे प्रॉपर ढंग से आप आने वाले समय को जी सकते हैं, पढ़ सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं मैथ्स को। मैथ्स कोई डराने वाली विषय नहीं है, समझ का खेल है। अगर आपने समझ बढ़ा ली, सुधार ली तो खेल जाओगे आप। ठीक है माय डियर, तो वीडियो को शेयर वेयर कर दो डियर, और चीजें बहुत बेहतरीन होंगी। कल सुबह ग्यारह बजे जुड़ना मत भूलना, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, आप भी हो, ठीक है ना। चलिए, तो सुपर सैटरडे is back, है ना, सुपर शनिवार जो Unacademy का जो स्पेशल क्लास होता है, Unacademy की जो स्पेशल क्लास में पहले शनिवार को जो क्लासेस हुआ करती थी live classes, वो बैक ला चुका हूं मैं। टॉपिक देख लीजिएगा, आप सभी लोगों के बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। तीन बजे स्क्वायर और स्क्वायर रूट, ये ऐसे क्वेश्चन नहीं होंगे हल्के वाले, ये होंगे थ्योरी बेस्ड, जो कि पेपर में आते हैं लेकिन आपको पता ही नहीं चलता है। थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन होंगे सभी टाइप के, ऑल टाइप के क्वेश्चन मैं कवर करने वाला हूं। तो ये सेशन हमेशा की तरह अमेजिंग होगा। तीन बजे मेरे साथ जुड़े शनिवार को, है ना, सैटरडे को पांच बजे अलजेब्रा की कंप्लीट थ्योरी पढ़ाने वाला हूं। अगर आप अलजेब्रा भूल गए हैं या अलजेब्रा के कंसेप्ट नहीं आते हैं आपको, या रोज रोज परेशान होते हो, तो कंप्लीट थ्योरी का रिवीजन होगा फाइव पी एम शनिवार को Unacademy की स्पेशल क्लास में। और रात को आठ बजे कैच द मैथ तो हमारा चलता ही आ रहा है और वो चलता रहता है। साहिल टेन कोड लगाकर अनलॉक कर लेना है। मैं इवेंट आज बना दूंगा, ठीक है, रात तक, ठीक है डियर। हाँ, तो ये प्लानिंग पूरी आपके लिए करता हूं भैया ना, और बताना मेरा काम है। अगर ना बताऊंगा तो तुम्हारा ये मिस हो जाएगा ना, फिर फिर कल को पेपर में क्वेश्चन आ गया और अभी आ गया मान लो, तो फिर दिक्कत हो जाएगी, है ना। चलेगा, चलिए अब पहला प्रश्न आप लोगों के सामने ये रहा, ये लीजिए करके बताइए। हाँ हाँ, बैंक के लिए आज ला तो रहा हूं दो बजे इवेंट, आप देखना उसमें, फिर बड़ा धमाका भी करेंगे उसमें भी। अब जैसा कि ये चीज आपको दिख रहा है, ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है और ये पेपर में आया हुआ है। अब कैसे करेंगे, आपको मैंने पहले भी बताया था कि यार कुछ फॉर्मूले होते हैं जो ट्रिग्नोमेट्री के मैं हमेशा याद करवाता हूं स्टूडेंट को, और वो याद ही करने बहुत आवश्यक हैं। साइन ए प्लस बी क्या होता है, sine A into cos B, लिख लो अगर नहीं याद है तो, plus cos A into sine B, यही होता है भाई। यस सर। अगर मैं बात करना चाहता हूं कॉस ए माइनस बी क्या होता है, कॉस ए माइनस बी होता है cos A into cos B, लेकिन कॉस में अगर यहां माइनस लगा हुआ है तो यहां प्लस आएगा sine A into sine B. जिसको नहीं पता वो नोट करे, और नोट करके अब आपको पता लग चुका होगा कि भाई इतना आसान काम है। बोले सर क्या करेंगे अब, कुछ नहीं करना, यहां पर इसको पुट करेंगे और यहां पर इसको रखेंगे। तो मैं रख देता हूं साइन पैंतालीस कॉस ए प्लस कॉस पैंतालीस साइन ए माइनस, बाहर है तो ये अंदर वाला माइनस हो जाएगा, कॉस पैंतालीस कॉस ए माइनस साइन पैंतालीस साइन ए। ये सारी चीजें मैंने लिख दी जो कि जब जरूरत थी आपको, आवश्यकता भी थी इस चीज की। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं खुद ही सब लोग कि भाई देखो सर कॉस पैंतालीस आप जानते हैं ये हो जाएगा cos A upon root two, ये कितना हो जाएगा sine A upon root two minus ये कितना हो जाएगा cos A upon root two और वो हो जाएगा minus sine A upon root two. जानकर के काफी अच्छा लगेगा, इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, आंसर हो गया शून्य। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या आता आपका, शून्य आ जाता अगर आप पेपर में इसको करते। और आराम से इस चीज को आप रिवाइज भी कर सकते हैं, जरूरी भी है, ठीक है। तो चलिए एक बार आपको रिवीजन हो जाए इन फॉर्मूलों का, क्योंकि बहुत आवश्यक है, आज नहीं तो कल पेपर में ये प्रश्न आते ही हैं, आप भी जानते हैं। तो अगर साइन ए प्लस बी हो तो ये बहुत आसान होता है, sine A into cos B, sine मैंने छोड़ दिया, cos A into sine B. तो सर क्या करेंगे साइन, देखो भाई अगर साइन ए प्लस बी और ए माइनस बी है तो प्लस है तो प्लस आएगा और माइनस है तो माइनस, सिंपल हो गया ना। चलिए इसी तरह से क्या बनता है कॉस ए प्लस माइनस का बी, तो इसको भी आप दिमाग में रख सकते हैं directly, cos A into cos B, मैंने साइन अभी छोड़ दिया है, sine A into sine B, यानी कि कॉस वाले में कॉस वाले एक साथ आते हैं, साइन वाले एक साथ आते हैं, साइन कॉस, साइन वाले में साइन कॉस और कॉस साइन, है ना, simple, plus plus minus minus, लेकिन कॉस तो उल्टा होता है आप जानते हैं, तो यहां प्लस है तो यहां माइनस, यहां माइनस है तो यहां प्लस। तो इस तरह से आपने चार फॉर्मूले लिख लिए हैं और दिमाग में भी बैठ गए होंगे, नहीं भी बैठते तो मैं इतना रिवीजन करवा दूंगा कि बैठ जाएंगे, ठीक है। चलिएगा अगला प्रश्न करिए। अमेजिंग क्वेश्चंस हैं जो पेपर में आए हुए हैं और दोबारा भी आएंगे। समय सीमा समाप्त कर दी। अमेजिंग क्वेश्चन ये पूछा गया था, काफी सारे विद्यार्थी परेशान हो गए थे, लेकिन मैंने कहा था ना कि जो अच्छा है वो हमेशा अच्छा ही रहेगा। देखिएगा दोस्तों, ए और बी का एलसीएम बी है, बी और सी का एलसीएम सी है, सी और डी का एलसीएम डी है। ये एक तरीके से क्या है, चैन रूल ऑफ एलसीएम है, chain rule of LCM. Sir इसको प्रूफ कैसे करोगे? प्रूफ बताता हूं। आप किसी भी संख्या को मान लो, जैसे कि आपने ए को मान लिया दो और बी को मान लिया मैंने चार, उसका एलसीएम कितना निकल कर आएगा, चार निकल कर आएगा, और ये कितना हो गया भाई, बी हो गया, बिल्कुल सही है।
इन दोनों का एलसीएम बी आ रहा है, अगर बी ए हो गया तो सी को आप मान लो आठ, तो आप ये देख रहे हो सी का, इन दोनों का एलसीएम कितना आएगा बी और सी का, तो आप देख रहे हो सर सी आ रहा है वो भी आठ ही आ रहा है। आपने डी को मान लिया सोलह, तो सी और डी का एलसीएम कितना आएगा, डी आएगा, ऐसा बोला गया है। तो कहने का मतलब अगर हम सभी संख्याओं का एलसीएम निकालें तो, तो दो, चार, आठ और सोलह, तो आपको जानकर के काफी अच्छा लगेगा कि ये आपस में कनेक्टेड है, यानी कि जो डी होगा वो हर किसी को अपने अंदर रख के चलेगा, तो जो डी होगा वही आपका एलसीएम कहलाएगा। तो सर क्या ये हमेशा होने वाला है? बिल्कुल डियर स्टूडेंट, ये हमेशा होने वाला है, ये हमेशा होने वाला है। अब मजा आया ना, इतना प्यारा प्रश्न है। अब कॉन्सेप्ट को समझो कि ऐसा होता क्यों है, क्योंकि आप ये जान रहे हो कि ए और बी का एलसीएम बी है, यानी कि इन दोनों से, इन दोनों को गुणा करने पर जो एक सबसे छोटी संख्या आ गई वो बी आ गई, जो कि इन दोनों से डिविजिबल है। अब बी को आपने ले लिया तो ए और बी तो सब आ गए इसमें, सी भी आ गया, तो सी में क्या है, बी भी है। अब सी और डी में सी भी है और जो डी एलसीएम आ रहा है तो उसमें ए बी सी डी सब है, इसलिए आपका डी आंसर आया। इसी को ही कहते हैं चैन रूल ऑफ एलसीएम। ये एक नया इंट्रोड्यूस हुआ था पेपर में, बच्चे चौंक गए और अगर किसी ने मान के नहीं किया होगा तो निपट लिए होंगे, है ना डियर। दो फरवरी की फर्स्ट शिफ्ट में आया था, मेरे बर्थडे वाले दिन। बहुत बढ़िया, चलिए तो बहुत अच्छी बात है, अच्छा क्वेश्चन था। अब ये चैन रूल है, आगे भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल क्वेश्चन ये बनेगा, पी एंड क्यू का एलसीएम क्यू है, क्यू एंड आर का एलसीएम आर है, आर एंड एस का एलसीएम एस है, एस एंड टी का एलसीएम टी है, टी एंड एम का एलसीएम एम है। तो आप मुझे बताओ P Q R S T और एम, इनका एलसीएम क्या होगा? P Q R S T M का एलसीएम क्या होगा? तो आप ये आंसर डायरेक्टली दे देंगे, बोले सर एम होगा। जो लास्ट वाला है वो सभी के मल्टीपल को ले लेकर चल रहा है, तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा एम हो जाएगा। ठीक है माय डियर स्टूडेंट। अच्छा, अगर मैं एचसीएफ पूछूं तो इसी कॉन्सेप्ट में अगर मैं बोल देता हूं, ऐसे ही बोल देता हूं, तो एचसीएफ क्या होगा, दिमाग लगा के बताना। सिमिलरली अगर आप इस तरह से देखते हैं तो देखो आपका जो, जो सबसे छोटा है कौन, ए, वही आपका एचसीएफ होने वाला है, क्योंकि वो सबके अंदर मौजूद रहेगा, राइट। तो यहां आंसर कितना हो जाएगा, पी।
मजा आ रहा है, दिमाग चल जाता है यार। और ये पेपर में आ सकता है, एलसीएम पूछ ले, एचसीएफ पूछ लेगा, क्या फर्क पड़ता है। ठीक है माय डियर स्टूडेंट, तो ये चीजें हैं जो आपको सीखने को मिलती हैं। और इस इस तरह का प्यारा सा प्रश्न एलसीएम एचसीएफ का आया था इस बार 2021 में। अब ये अगला क्वेश्चन है, आप सब लोग बनाइए कि किसका क्या आंसर आने वाला है। मैंने थोड़ी सी मदद आपकी की है जिससे कि आपको कुछ याद आ जाए। समय सीमा को समाप्त करता हूं। इस तरह के प्रश्न को पूछा गया पेपर में। अब आप सोचते हैं अरे यार ये कौन पढ़ेगा, लेकिन भैया जब पेपर में प्रश्न आता है और लगता है ना कि यार ये पढ़ा हुआ है अब कर लेता हूं, तो ये इतनी बहुत कॉन्फिडेंस आता है। बोले सर क्या करना होता है, तो यहां आपको पता है कि ये आपको दे रखा है एक्स और ये दे रखी है फ्रीक्वेंसी, आपको इसका माध्य दे रखा है पी। तो आप मुझे बताइए कि अगर आपके सामने इस तरह से टेबल दे रखी हो डेटा की तो माध्य कैसे निकालते हैं। तो आपको याद होगा सर माध्य निकालने का तरीका आपने बताया था sigma F X upon sigma F, यानी कि फ्रीक्वेंसी इंटू इसका मल्टीप्लीकेशन, फ्रीक्वेंसी इंटू इसका multiplication upon sum of frequency. तो सर ये तो बहुत आसान हो गया। मैंने आपके लिए थोड़ी सी मदद ये की है कि मैंने गुणा करके लिख दिया यहां पर P square three P square, तो ये हो गया। तो ये कितना हो गया फोर पी स्क्वायर प्लस आठ चालीस चालीस और पंद्रह पचपन, और सम ऑफ फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगा P three P six four fifteen. यही तो होता है माध्य, बोलो, अरे यही ना होता है माध्य, ठीक है, अरे यही माध्य होता है ना। और ये किसके बराबर है माध्य, पी के बराबर, तो मैं इसको पी के बराबर कर दिया। तो गुणा करते हैं पंद्रह पी स्क्वायर, तो पंद्रह तो ग्यारह पी स्क्वायर बचेगा बराबर पचपन पी, पी से पी कट गया तो पी की वैल्यू निकल कर आ गई पांच। कैसी रही बात, कैसी रही डियर, बताओ, मजा आया? काफी अमेजिंग क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है और आ चुका है, तो आपके लिए सब कराया हुआ है मैंने, स्टैटिस्टिक्स में पहले से तैयार करके भेजा था मैंने आपको। तो अच्छी लगती है बातें जब क्वेश्चन अपनी क्लासरूम से आते। वाह, बन गई शायरी। चलिए अगला प्रश्न, और वीडियो को शेयर वेयर करते रहो भैया, बहुत प्यारे प्यारे प्रश्न आए हुए हैं। ये लीजिए अगला प्रश्न, फोड़ के बताइए क्या आंसर होगा।
समय सीमा समाप्त हो गई। किसी संख्या का एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे पांच का योग उस संख्या से बारह अधिक है। मैंने नंबर को मानना है अब, क्यों? आप जानते हो आदत कैसी है हमारी। हमारी आदत ये है कि नंबर मान लो एलसीएम मतलब इन तीनों का, मैंने मान लिया नंबर को तीस। अगर नंबर को मैंने तीस माना, ये मैंने माना है, तो एक बटे दो कितना हो जाएगा पंद्रह, एक बटे तीन हो जाएगा दस और एक बटे पांच हो जाएगा छह। इन तीनों का मैंने योग कर दिया पच्चीस और छह इकतीस। गजब। उस संख्या से, वो संख्या कितनी है तीस जो मानी थी, कितना अंतर है बारह, यानी कि एक रेशो की वैल्यू आ गई बारह। तो वो संख्या क्या है भाई बारह इंटू तीस, यही तो मूल संख्या थी। एक रेशो की वैल्यू बारह आई तो तीन सौ साठ आपका राइट आंसर आया। ऑप्शन नंबर बी आपका सही विकल्प होगा। और क्या भाई बढ़िया, बहुत अच्छे यार। अगला प्रश्न तैयार है आप लोगों के लिए गर्मा गर्म। चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए कि क्या आंसर आता है आप लोगों का। अरे समय सीमा समाप्त हो गई। इस प्रश्न का उत्तर देखिए कैसे दे पाएंगे। पांच वर्गों का परिमाप आपको दे रखा है भाई, उस वर्ग का परिमाप ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल उपयुक्त वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। इसका परिमाप दे रखा है तो भुजा कितनी हो जाएगी छह, इसकी भुजा आठ, इसकी भुजा दस, इसकी भुजा उन्नीस, इसकी भुजा बीस। सही है यार। ये अपने पास क्या निकल गई, उन सभी वर्गों की भुजाएं निकल गई साइड। तो एरिया कितना हो जाएगा भाई, एरिया छत्तीस, चौसठ, सौ, दो सौ, दो सौ और तीन सौ इकसठ और चार सौ, तो सात सौ इकसठ, सात सौ इकसठ और दो सौ, नौ सौ इकसठ। और नौ सौ इकसठ अगर एरिया हो गया तो नए वाले वर्ग का एरिया ये हो गया, तो नए वाली भुजा कितनी हो जाएगी ए डैश इकतीस। और इकतीस अगर साइड हो गई, आपसे पूछा गया है क्या परिमाप, तो आपका जो राइट आंसर होगा इकतीस गुणा चार 124 होगा। काफी मजेदार क्वेश्चन था, बहुत सारे बच्चे क्या गलती करके आए ये आपको भी पता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कर भी रहे हैं। 31 आंसर देकर यस मैंने कर दिखाया, बाहर बोला यार एक वर्ग वाला क्वेश्चन आया था वो अच्छा था, बोले कैसे, उसका आंसर मेरा 31 आया, बोले यार 31 तो नहीं था 124 था, बोले नहीं यार ऐसे कैसे, अरे भाई परिमाप पूछा था, याद नहीं रहा भाई के। ऐसी कहानी इस तरह की होती है और ये बहुत सारे बच्चे करके आए होते हैं। तो कृपया करके क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लें। क्वेश्चन अच्छे होते हैं, आसान होते हैं, लेकिन सीखने का हमेशा गुंजाइश रहता ही रहता है। अच्छा लगा हो दिल से लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और मजे से पढ़ते रहिए। और अगला प्रश्न आप लोगों के सामने इस प्रकार रहा, उड़ाइए भाई। समय सीमा समाप्त हो गई और देखो एनालिसिस का कितना फायदा होता है। अभी मैं ये क्वेश्चन आपको करा पा रहा हूं क्योंकि आप लोगों ने प्रॉपर क्वेश्चंस मेरे को भेजे, मैंने वो कराए, तो इसलिए बहुत जरूरी होता है एनालिसिस, उससे बहुत सब चीजों को सीखने को मिलता है, कॉन्सेप्ट्स रिवाइज होते हैं और कितने प्यारे प्यारे प्रश्न हैं। देखिए 4 सेंटीमीटर भुजा के वर्ग में 1/10 सेंटीमीटर भुजा के कितने वर्ग आ सकते हैं, यानी कि बस वही नंबर ऑफ वर्ग निकालने हैं। तो चार बाई चार में एक बाई दस, एक बाई दस के कितने आ सकते हैं, तो आपका जो राइट आंसर होगा सोलह सौ। सोलह सौ वर्ग आपके देखने को मिलेंगे इस चार बाई चार के एक भुजा वाले वर्ग में, एक बटे दस, एक बटे दस, तो बड़ा एरिया अपॉन छोटा एरिया। अगला प्रश्न करिए। अब ये गजब का प्रश्न आया था, आप लोगों के दिल और दिमाग दोनों को हिला देने वाला। आइए, पहली बार बच्चों ने देखा हिल गए, लेकिन मैंने इसको आपको करवा दिया था, नेगेटिव एफिशिएंसी वाला टाइप है। मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई थी कि टाइम एंड वर्क में दिमाग को घुमा देने वाला सवाल, इस तरह का मैंने थंबनेल में लिखवाया था, अगर आपने देखा हो तो। ए और बी एक काम को 7 दिन में, बी और सी उसी काम को 21 दिन में, और तीनों मिलकर 3 दिन में कर सकते हैं।
एलसीएम भाइयों ने ले लिया 21, यहां तक तो बड़े खुश थे, अरे यार कितना आसान है। ये आ गया एक और ये आ गया था कितना सात। अब बोला जा रहा है कि ए और सी उसी काम का पांच बटे सात भाग कितने दिन में करेंगे। अब समस्या यह है कि ए और सी कैसे निकालें सर। अब जैसा कि आप देख पा रहे हो कि सर यहां A plus two B plus C देख रहा हूं तो यहां आ रहा है चार और यहां ए बी सी अपने आप में आ रहा है कितना सात, तो प्रॉब्लम आ गई ना। जैसे कि आप देख पा रहे हो sir A plus two B plus C यानी कि इन तीनों को जोड़ने पर ये बराबर तो चार ही आ रहा है और A plus B plus C बराबर आ रहा है सात। तो आश्चर्यचकित होने की क्या है बात, जब आपको पता है कि यार B निकाल लोगे, नेगेटिव में आएगा तो आएगा भाई, घटाया तो B निकल कर आया तीन। किसी को कोई आपत्ति है क्या? वो भी माइनस में, इसमें से ये घटा दिया। अगर b बराबर माइनस का तीन निकल कर आ गया तो क्या संभव हो पाएगा चीज? तो आप ये देख रहे हो सर आपने इसमें से घटाया है तो भी दिक्कत आ रही है कि b बराबर यहां माइनस तीन कैसे सेटिस्फाई करें। तो b बराबर अगर माइनस तीन है जो कि सही है तो a की एफिशिएंसी कितनी होगी बताओ? सिक्स। मजा आया? तब तभी तो माइनस तीन सरवाइव कर पाएगा। और c की एफिशिएंसी कितनी होगी? अगर ये माइनस का तीन है तो c होगा प्लस का चार। मेरी बात आपको समझ में आई क्या दोस्त? दोबारा से समझ लो, क्योंकि इस तरह का प्रश्न आपके बार बार पेपरों में आने वाला है। कृपया करके दोबारा से ध्यान दे लो कि जब b बराबर माइनस का तीन आ चुका है तो a कैसे निकालोगे? तो b मैंने माइनस तीन रख दिया और a प्लस बी करने पर प्लस का तीन आ रहा है, तभी संभव है जब a छह हो, तो a की एफिशिएंसी हो गई छह। B प्लस सी बराबर प्लस का एक आना तभी संभव है जब c चार हो, चार, तो दोनों की एफिशिएंसी हो गई दस। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, टोटल काम का इक्कीस का पांच बटे सात ए प्लस सी दोनों करते हैं दस की एफिशिएंसी से, सात तिया इक्कीस, पांच तिया पंद्रह, one point five. Dear student, कैसा लगा प्रश्न जल्दी से बता दीजिए, है ना? बिल्कुल होशियार नहीं बनेगा कोई भी, है ना? सबको कैसा लगा, क्योंकि सबसे अच्छा तरीका मैंने आपको बताया है। और इसी तरह का ये प्रश्न है, खूबसूरत, प्यारा सा और बिल्कुल आसान। इतना तो सभी करते हैं, हमने बस छोटी सी कैलकुलेशन समझाई है, वो जरूरी है समझाना आप लोगों को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट भाई साहब, अगला प्रश्न। इस प्रश्न को भी उड़ा दीजिए बिना किसी संकोच के।
चलिए, ए बी सी की चाल आपको दे रखी है साठ, पिचहत्तर और अस्सी। ए के पांच घंटे बाद बी चला, लेकिन बी व सी ए को एक साथ पार करते हैं, तो बताइए ए के कितनी देर बाद बी चला। अमेजिंग क्वेश्चन, अमेजिंग क्वेश्चन। हमेशा से मैंने कहा है कि बेहतर से बेहतर चीजें आपके पेपर में आई थी और वो मैं निकाल कर लेकर आ गया। ठीक है my dear, चलिए तो कॉन्सेप्चुअल आपको अप्रोच लगानी है, देखते हैं कि किस तरह से आप कर पाएंगे। चलिए दिमाग लगाओ कि ए बी सी की चाल दे रखी है, ये ए की चाल है, ये बी की चाल है, ये सी की चाल है। ए के पांच घंटे बाद बी चला, ए के पांच घंटे बाद चला है बी, लेकिन बी व सी ए को एक साथ पार करते हैं, बी व सी एक एक मतलब एक साथ ही पार करते हैं। ए के पांच घंटे बाद बी चला है, तो मुझे बताओ पांच घंटे में ए कितना चल चुका है। बस एक एक चीज बताते जाओ जिससे कि आपको क्लियर हो जाए। पांच घंटे में ए कितना चल चुका है, क्योंकि ए के पांच घंटे बाद बी चला है ना। आप बाकी चीजें छोड़ो, आप ये बताओ कि ए कितना चल चुका है पांच घंटे में। बोले सर साठ की रफ्तार है, पांच घंटे में आप बात कर रहे हो तो वह कितना चलेगा, तीन सौ किलोमीटर ए चल चुका है। यहां तक आप में से किसी को कोई आपत्ति, सामने देखोगे तो ही समझ में आएगा भाई, ध्यान तो रहेगा नहीं। तुम ये सोचते हो कि मैं ऐसे कर लूं ऐसे कर लूं, अच्छा क्वेश्चन है भाई, सामने देखो, बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, है ना। चलिए तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि भाई तीन सौ किलोमीटर इस तरह से है। अब आप मुझे बताओ कि तीन सौ किलोमीटर अगर मैं बी से तय करवाता तो उसको कितना टाइम लगता? बी द्वारा समय, अगर यही तीन सौ किलोमीटर मैं बी से तय करवाता हूं तो चार घंटे ही लग रहे हैं। किसी को कोई आपत्ति है क्या? बोलिए भाई साहब, बोलिए। सॉरी, माफ कीजिए, माफ कीजिए, है ना, रिलेटिव स्पीड बीच में हम रिलेटिव ले लेते हैं, अकेले का क्यों चलवाएं। तो अगर मैं ये कहता हूं कि भाई उस समय की स्थिति अब मैं बना देता हूं यहां पर कि इनके बीच की दूरी तीन सौ है, ए यहां पर है, बी यहां पर है। आप मुझे बताओ उस स्थिति में जब बी चलना शुरू करता है और ए 300 किलोमीटर दूर पहुंच चुका है तो कब मिलेंगे? मैं डायरेक्टली रिलेटिव स्पीड लगा रहा हूं। इसकी स्पीड 75 है, इसकी स्पीड 60 है, तो 300 किलोमीटर बटे 15 हो जाएगा, क्योंकि इसकी स्पीड 75 है और इसकी स्पीड 60 है, ऐसा प्रश्न में बोला गया है। तो रिलेटिव स्पीड तो लगेगी भाई। 20 घंटे आ गया भाई, यानी कि क्या मैं ये कह सकता हूं कि 20 घंटे में बी जो है वह ए को पकड़ लेगा। सही बात है। तो 20 घंटे में अगर पकड़ लेगा तो प्रश्न को पढ़ेंगे तो आपको साफ साफ पता लग रहा है कि बी और सी ए को एक साथ पार करते हैं। बी और सी ए को एक साथ पार करते हैं, यानी कि जब जब बी ने, ये शुरुआती पॉइंट था, जब बी ने ए को पकड़ा है, बी ने ए को पकड़ा है, तब कितनी दूरी तय कर चुका है बी? 75 की रफ्तार से 20 घंटे में तय की गई दूरी कितनी है? 1500। बात आपको समझ में आ गई क्या? बहुत प्यारा प्रश्न है, ध्यान दो यार, क्योंकि मैं जो आपको सिखा रहा हूं अमेजिंग क्वेश्चन बता रहा हूं, क्योंकि 20 घंटे में तो पकड़ा था, तो मैं तो वही देखूंगा ना कि ये तो शुरुआती पॉइंट से चला हुआ है, तो 75 की रफ्तार से 20 घंटे में 1500 किलोमीटर की दूरी तय हो गई, तो क्या यही दूरी है? ये आपका सोर्स है जहां से ये सब लोग चले थे, ये आपका डेस्टिनेशन है, और बी और सी एक साथ पार करते हैं, यानी कि सी कितना चलकर आया होगा? सी भी 1500 ही चलकर आया होगा, क्योंकि बी और सी एक साथ ही पार करते हैं। सी कितना चलकर आया? 1500। बहुत बढ़िया सर, गजब। सी अगर 1500 चलकर आया तो आप मुझे बताइए सी को कितना समय लग गया? 80 की रफ्तार से सी का टाइम। तो जब आपने सॉल्व किया तो ये हो गया पिचहत्तर बटे चार, अठारह चौके बहत्तर, तीन बटे चार घंटे। सी को इतना समय लग गया, अठारह सही तीन बटे चार। किसी को कोई दिक्कत है क्या? बोले नहीं सर, क्या दिक्कत होने वाली है। ठीक है, अब बोला क्या गया है, तो बताइए ए के कितनी देर बाद सी चला। तो मुझे ये बताओ ए को कितना समय लग गया? 20 घंटे तो पकड़ने में लगे और 5 घंटे पहले चल चुका है, तो ए को जो समय लग रहा है, सी ए का टाइम है 25 घंटे।
यानी कि ये 25 घंटे के लिए चला है, ये 18 घंटे सही तीन बटे चार के लिए, तो जो डिफरेंस आ रहा है छह सही एक बटे चार, इतना घंटे देरी से चला है कौन? सी। डियर स्टूडेंट, कैसा लगा क्वेश्चन? मैं यही तो सिखाना चाहता हूं। देखो, हर एक चीज बताना, हर एक चीज वो लाना जो आपके एग्जाम में काम आए, वो मेरा काम है। कैसा लगा प्रश्न जल्दी से मुझे बता दो। ये अमेजिंग क्वेश्चन आया था और स्टूडेंट एक दूसरे की शक्ल देखते रह गए, और सबसे ज्यादा मोस्ट डिस्कसिंग क्वेश्चन था ये पेपर में, जो बच्चे नहीं करके आ पाए। और ये प्रश्न नया इंट्रोड्यूस हुआ है, ये बता देता हूं मैं आपको, ऐसा आपको कहीं भी आपने देखा होगा नहीं मिला होगा। मैंने एनालिसिस में करवाया था ये सॉल्व। ट्विस्ट है क्वेश्चन में, काफी अमेजिंग है। अभी भी आपने कितने भी टाइम स्पीड डिस्टेंस पढ़ लो, ये क्वेश्चन किसी ने नहीं कराया, लेकिन मैंने ये रखा हुआ था और मुझे पता था कि मुझे कब कराना है। ठीक है, चलिए मैंने बहुत आराम से समझाया है, एक बार और रिपीट करता हूं क्योंकि बहुत अच्छा प्रश्न है। रिलेटिव स्पीड कॉन्सेप्ट ही है। देखिए, ए बी सी की चाल दे दी भाई ने। अब ए के पांच घंटे बाद बी चला, बी मतलब पांच घंटे बाद चला है, तो पांच घंटे में ए कितना चल चुका होगा, वही तीन सौ, यानी कि बी और ए के बीच में पहले रिलेटिव स्पीड कंसेप्ट लगा दोगे तो बीस घंटे में बी ए को पकड़ लेगा। अब एक लाइन बोली थी उसमें ट्विस्ट है कि चला लेकिन बी और सी ए को एक साथ पार करते हैं, यानी कि यानी कि बीस घंटे चलकर बी अगर बीस घंटे चलता है तो पंद्रह सौ किलोमीटर चलकर ए को पार करेगा, लेकिन सी भी पंद्रह सौ किलोमीटर ही चल रहा है क्योंकि बी और सी एक साथ पार कर रहे हैं, तो पंद्रह सौ किलोमीटर सी भी चल रहा है और अस्सी की रफ्तार है तो सी इतने घंटे चलेगा। और बी ए कितना चल चुका है, क्योंकि जो संबंध पूछा गया है ना कि ए के कितनी देर बाद बी चला, तो ए का टाइम कितना है, पांच घंटे पहले, और बीस घंटे जब क्रॉस किया था तब पच्चीस घंटे। यह भी पूछ सकता है आपसे, क्या पूछ सकता है कि बी के कितने घंटे बाद सी चला, बी के कितने घंटे बाद सी चला, बताओ, ये भी पूछ सकता है। तो बी कितना चला है, बीस घंटे, क्योंकि बी ने तो बीस घंटे में धर पकड़ लिया उसको, सोर्स से डेस्टिनेशन तक बीस घंटे चला है बी, और ये चला है अठारह सही तीन बटे चार सी, बी और सी का, क्योंकि ए और बी का तो पहले से ही पता है क्या है, पांच घंटे का अंतर, तो बस यहां आपका राइट आंसर आ जाएगा, एक सही एक बटे चार आएगा।
ठीक है, तो ये बेस्ट क्वेश्चन आया था और ये मैंने करवा दिया, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न यही है ना, आठ का हो गया, हाँ नौवां। सीखते जाओ यार, और कल बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है, तो उनमें तो ये सारे डाउट्स आपके खत्म हो जाने वाले हैं सारे। अरे मजा आएगा, कल एक तगड़ा सरप्राइज आप लोगों के लिए ला रहा हूं ग्यारह बजे ही, मजा आने वाला है। आपको मैक्सिमम लाइव आना है क्योंकि केक कटेगी, सब में बटेगी भैया, ठीक है। चलिए एक बच्चा कह रहा है एग्जाम में नहीं आता, अब इस गधे को कौन बताए यार ये एग्जाम की क्वेश्चन है, अब इसको समझाना बेकार है क्योंकि ये बच्चे कुछ जिंदगी में कर ही नहीं पाएंगे। मतलब एक तो मिल रहा है तो नहीं लेना चाहते, इनको तो बस वही है कि x प्लस वाई बराबर चार आ गया, y बराबर दो है तो x बराबर बता दो, और देखो दोस्तों चार में से दो घटता है तो दो आ गया, सर मैंने कर दिखाया, अब तो मेरा एग्जाम क्रैक हो गया। ये वो है, वो करना चाहते हैं बस। और इन प्रश्नों से सिलेक्शन नहीं होता, मैंने आपको कल भी समझाया था, आसान प्रश्न सब कर लेंगे, आप कभी भी उनको डिफीट नहीं कर सकते, ऐसे प्रश्नों को करके आप उनको आगे पछाड़ सकते हो। इसलिए रात को आठ बजे वाली क्लास भी कंटिन्यू फॉलो करो। टू की पावर x प्लस वाई है और ये टू की पावर टू है, बेस बराबर है तो पावर भी बराबर होगी, यानी कि x प्लस वाई बराबर दो। अब चौसठ दे रखा है, चौसठ कितना है, टू की पावर आपके सामने कितना हो जाएगा बताओ, छह इंटू एक्स माइनस वाई। कल लिखाया था ना मैंने, मैंने कहा था ना कि देखो ये सारी चीजें काम आती हैं, टू की पावर दिमाग में रखा करो, हर चीज पता है, इसलिए आपको अपने एक्सपीरियंस से सब कुछ साझा करता हूं और यही मेरा काम भी है। एक्स का मान निकालना है तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़ दो तो दो छह दूनी बारह, तेरह बटे छह और तेरह बटे बारह बटे दो भी तो करना है, तो thirteen by twelve, option number B. रात को आठ बजे वाली क्लास तो रात को आठ बजे होती है, Unacademy पर होती है, और एनटीपीसी की टाइम भी चल रही थी, आज भी चल रही है और लगातार चलती रहेगी क्योंकि मैं सीबीटी टू की तैयारी करने में लग चुका हूं, ये सारे प्रश्न मैं करवाता हूं। समय सीमा समाप्त हो गया, आपको क्या निकालना है, देखो ये भी बढ़िया था, छह और आठ का एलसीएम निकालना है तो चौबीस हो जाएगा, लेकिन रूट में दे रखा था, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते थे और इजी था वैसे। अगला प्रश्न भाई, लाइक और शेयर करते रहिए बढ़िया तरीके से, मजा आना चाहिए आप लोगों को। कुल मिलाकर उद्देश्य ये है, उड़ा दीजिए।
दोनों तरफ होल स्क्वायर करने पर ही ये प्रश्न को सॉल्व करेंगे हम। एक सौ चौवालीस प्लस एक्स, एक सौ चौवालीस, दोनों तरफ होल स्क्वायर कर दिया तो 169 अपॉन एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस से एक सौ चौवालीस कट गया, x की वैल्यू निकल कर आ गई कितनी, 25, यूनिट डिजिट पांच बारह तेरह। नेक्स्ट, समय सीमा समाप्त करते हैं, इस प्रश्न को देखते हैं। आपको मैं बताया था कि सेवेंटी फोर्टी नाइन दे रखा है, 49 के ऐसे टुकड़े करो कि 14 आ जाए, तो आपने 7 और 7 कर दिया क्योंकि 7 और 7 को जोड़ने पर 14 आ रहा है। यहां अगर माइनस है तो दोनों के चिन्ह क्या होंगे, प्लस होंगे, लेकिन आपके जो फैक्टर होंगे वो कितने होंगे, x minus सात, क्योंकि x बराबर 7 है। अगर ये इधर आएगा तो माइनस का यानी कि स्क्वायर बन गया क्योंकि समान है, गुणा इसके कितने हो गए भाई, यहां आप देख रहे हैं ये हो जाएगा 3 और 3, और ये प्लस है तो यहां माइनस में होंगे तो इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, और x plus तीन का होल स्क्वायर। आपको इसका रूट लेना है क्योंकि रूट ऊपर दिखा हुआ है, तो आपका जो राइट आंसर आएगा वो x minus seven और x plus three आने वाला है। Option number C, x minus seven और x plus three will be your right answer. गजब भाई साहब, लाइक और शेयर ठोकते रहिए बढ़िया तरीके से और बढ़िया तरीके से सब क्वेश्चन को करते रहिए। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए देखते हैं कि कर पाते हैं या नहीं। और कल तो धमाका होगा भाई, मजा आएगा है ना, अच्छा लगेगा। अब ये क्वेश्चन आया था पेपर में, इसको भी काफी सारे बच्चे नहीं करके आ पाए, लेकिन ये करके आना चाहिए था आपको। विक्रय मूल्य छूट के 3 गुने के बराबर है, यानी कि जो सेलिंग प्राइस है ना वो डिस्काउंट के 3 गुने के बराबर है। अब आपको जानकर के अच्छा लगेगा कि जो सेलिंग प्राइस है और डिस्काउंट किसको कहते हैं, डिस्काउंट कहते हैं sir MRP minus selling price को। तो ऐसे लिखना सीखो, लिखना सीखोगे तभी तो आप एक रिलेशन निकाल पाओगे। Three MP minus three SP और यहां से फोर एसपी बराबर थ्री एमपी, और एमपी और एसपी का रेशो आपका तभी तो निकलेगा।
कितना? चार बटे तीन। पहली चीज तो ये हो गई, यानी कि इतनी छोटी सी लाइन से ये रिलेशन निकल कर आ गया। अब बोला गया है यदि छूट लाभ के बराबर है, यानी कि एमपी माइनस एसपी बराबर है एसपी माइनस सीपी के, ऐसा बोला गया है। तो एमपी कितना है? चार और तीन, एक, एसपी कितना है? तीन, तो सीपी कितना निकाल लेंगे? सीपी आ जाएगा दो। रेशो में निकाला है। तो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात, तो क्रय मूल्य कितना है? दो, विक्रय मूल्य कितना है? तीन, तो दो अनुपात तीन। कैसा लगा प्रश्न? बस वो छोटी सी चीज आपको आनी चाहिए कि भाई डिस्काउंट क्या होता है, MRP minus selling price, profit क्या होता है, selling price minus cost price. बिल्कुल एलिमेंट्री से क्वेश्चन बनाए और दो अनुपात तीन आंसर आ गया। लो है गजब की चीज, ये हुई ना बात। अगला प्रश्न करके दिखाइए नेक्स्ट, और लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों बढ़िया तरीके से। अगला प्रश्न आपके सामने, चलिए सेवन इक्कीस बयालीस आमों की एक ही पंक्ति में लगाना है तो कितनी पंक्तियाँ बनेंगी? तो मुझे बताओ एक पंक्ति में मैक्सिमम कितने फ्रूट हो सकते हैं? तो मैक्सिमम फ्रूट अगर एक पंक्ति में निकालूं तो यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और मैंने साफ साफ देख लिया कि सात फल एक पंक्ति में आ सकते हैं। अब आपसे संख्या पूछी गई है तो सात फल अगर एक पंक्ति में आ सकते हैं तो सात सेबों की एक पंक्ति बन जाएगी, इक्कीस अनारों की तीन पंक्तियाँ बन जाएँगी और बयालीस आमों की छह पंक्तियाँ बन जाएँगी। यानी कि कुल मिलाकर दस आपकी क्या बनने वाली हैं, रो बनने वाली हैं पंक्तियों की संख्या। और हर पंक्ति में अधिकतम आप सात फल रख सकते हो एक तरह के। ठीक है माय डियर स्टूडेंट, मजा आ रहा है? क्योंकि मैंने आपको हमेशा से यह समझाया था कि अगर आपको संख्या निकालनी हो तो हमेशा एचसीएफ लेकर इनमें डिवाइड कर दें, जिससे कि पता लग जाए कि कितनी कितनी पंक्तियाँ आपकी बनती नजर आ रही हैं। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए ये रहा, करके बताए। <laughs> ए, बच्चा एक कह रहा इतना इजी नहीं आएगा सर। अरे भाई ये आए हुए प्रश्न करवा रहा हूं, तुम यार दिमाग से पैदल हो क्या? हाँ ए किसी काम को 40 दिन में कराता है, बी उसी काम को 60 दिन में कराता है, सी किसी काम को 80 दिन में कराता है। तो 240 आपका हो गया टोटल वर्क। चार छह की चौबीस, छह चौके चौबीस और आठ तिया चौबीस, ठीक है। तीनों एक साथ काम शुरू करते हैं और एक काम पूरा होने के 11 दिन पहले और बी काम पूरा होने के 8 दिन पहले काम छोड़ देता है। कहानी आपको पता है, अब क्या होगा, अब होगा कलेश। मतलब काम करना शुरू कर दिया और बोल रहे हैं ग्यारह, देखो एक ही शक्ल देखो, एक क्या बोल रहा है कि मैं तो काम पूरा होने के ग्यारह दिन पहले जा रहा हूं और बी कार्य पूरा होने के आठ दिन पहले छोड़ जाता है। ऐसे थोड़ी चलता है यार, ऐसे थोड़ी होगा, मतलब चीजें तो खराब हो जाती है ना। ऐसे थोड़ी कि काम शुरुआत में छोड़ दो, अगर शुरुआत में छोड़ देते तो हम आपको काम पे रखते ही नहीं, है ना डियर। अब कॉन्सेप्ट को समझना कि कहां कॉन्सेप्ट आपका सही है और कहां गलत है। आइए, तो मैं कहता हूं कि ऐसी बात है सर, ए काम पूरा होने के ग्यारह दिन पहले और बी काम पूरा होने के आठ दिन पहले काम छोड़ देता है। तो मैंने कहा भाई काम करो, मैं नहीं जानता, काम करो। तो बी कार्य पूरा होने के आठ दिन पहले छोड़ता है ना, तो बी को आठ दिन का काम करवा के देखते हैं, और एक काम पूरा होने के ग्यारह दिन पहले छोड़ता है तो ए को ग्यारह दिन का काम करवा के देखते हैं। यहां मैंने देखा आठ, ये हो गया नौ और चार तेरह, तीन सौ अड़तीस। अब तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो तीन सौ अड़तीस बटे तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस, बचे कितने सात, तेरह छिंग अठहत्तर, तो छब्बीस दिन में काम हो जाएगा। क्योंकि अब तो तीनों है ना, जाने ही नहीं दिया हमने किसी को। हमने क्या किया, बोले तुम नहीं जा सकते भाई, या तो काम करते ही मत, अगर आप काम कर रहे हो तो पूरा करके जाओ। तो ये कह रहा है देखो यार मेरा ग्यारह दिन का, अरे नहीं नहीं भाई ग्यारह दिन का काम पूरा करके जाना है। तो जो काम 240 था उसमें ग्यारह दिन का जोड़ दिया छह की एफिशिएंसी से छियासठ, और बी जो आठ दिन पहले जा रहा था उसका जोड़ दिया बत्तीस, टोटल काम तीन सौ अड़तीस है। अब ये तीन सौ अड़तीस तब है जब सब लोग कर रहे हैं, तो छब्बीस दिन में होगा काम। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा।
चलिए छियालीस चौबीस का अंडर रूट जो दे रखा है अड़सठ है, ये बेहतरीन प्रश्न है और इस तरह के प्रश्न मैं शनिवार को कराने वाला हूं। इस शनिवार Unacademy पर मैं फेस्टिवल बैक कर रहा हूं। इस शनिवार यानी कि कल, कल Unacademy पर तीन बजे ये सारे टाइप के प्रश्न होंगे। ये तो चलो एक टाइप का है, मैं तीन बजे आपको स्क्वायर रूट कराने वाला हूं, पूरा स्क्वायर रूट और स्क्वायर। ये पता है ना सबको? नहीं पता होगा क्योंकि मैंने डिस्कस नहीं किया आप लोगों से, अभी बताया है स्क्वायर और स्क्वायर रूट। और पांच बजे मैं कराने वाला हूं पूरा कंप्लीट अलजेब्रा। ये Unacademy पर होगी क्लास, है ना, हर शनिवार की तरह स्टार्ट कर दिया है तीन बजे और पांच बजे और फिर रात को आठ बजे तो अपना कैच द मैच चलता ही है। अब आपको जानकर के अच्छा लगेगा कि ये टाइप का प्रश्न और अन्य सभी टाइप के प्रश्न यहां हो जाएंगे। तो ये दो नंबर का आता है पेपर में और इस बार भी आएगा। अलजेब्रा की कंप्लीट थ्योरी पढ़ाऊंगा, तो यार जुड़ना मत भूलिएगा कल। और कल सुबह ग्यारह बजे तो सरप्राइज है ही। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या है? अड़सठ तो यहां हो गया। अब दो छोड़कर अगर दशमलव होता है तो एक छोड़कर आता है, चार छोड़कर होता है तो दो छोड़कर आता है। सबको जोड़िए तो सिक्सटी एट, छह पॉइंट आठ और जीरो पॉइंट अड़सठ, तो आठ, आठ और छह चौदह, चौदह और एक पंद्रह, seventy five point four eight will be your right answer, option number A, seventy five point four eight will be your right answer. Next one करके बताइए और लाइक वाइक करते रहिए। चलिए, यदि किसी बंटन का बहुलक आपको दे रखा है मोड़, माध्यिका दे रखी है कितनी, दस, तो माध्य निकालो भाई। बोले गुरुजी माध्य कैसे निकालूंगा? मैंने कहा एक फॉर्मूला होता है, नहीं याद है तो लिख लो, बहुलक बराबर तीन गुणा माध्यिका माइनस दो गुणा माध्य। इसको कहते हैं बहुलक, इसको कहते हैं माध्यिका और इसको कहते हैं माध्य।
चलिए तो क्या होगा भाई, पांच दस तिया तीस माइनस दो गुणा मीन, तो दो गुणा मीन बराबर पच्चीस, तो बारह पॉइंट पाँच, तो आपका जो माध्य हो जाएगा वो ट्वेल्व पॉइंट फाइव हो जाएगा इस तरह से। गजब, बहुत बढ़िया। अरे कल ग्यारह बजे सुबह आपकी सारी शिकायतें मिट जाएंगी क्योंकि एक बड़ा सरप्राइज आने वाला है। चलिएगा, है ना। नेक्स्ट, अगला प्रश्न सॉल्व करेंगे। ग्यारह माइनस ग्यारह एक्स बराबर ग्यारह एक्स, बाईस एक्स बराबर ग्यारह एक्स बराबर एक बटे दो, एक्स बराबर एक बटे दो, एक बटे दो रखोगे तो एक का स्क्वायर एक आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। गजब, बहुत बढ़िया यार, उड़ाइए उड़ाइए उड़ाइए, कम ऑन, और दिल से लाइक करते जाइए यार, ये प्यार बना रहना चाहिए क्योंकि कल धमाका भी होगा, मजा भी आएगा। चलिए, आप पता है कि ऐसी संख्याओं का अगर आपको एचसीएफ निकालना है तो क्या करना होता है, जो घात होती है उनका एचसीएफ निकाल लो। तो सात और पांच का जो एचसीएफ आता है वो एक ही आता है क्योंकि ये अपने आप में क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, तो एचसीएफ एक हो गया। यानी कि अगर आपको इस पूरी संख्या का एचसीएफ निकालना है तो पांच जो एचसीएफ आया घातों का वो वन माइनस का वन, यानी कि जो यहां दे रखा है ना ऑपरेशन वही लगाना है, यानी कि चार आपका क्या हो गया, इन दोनों एक्सप्रेशन का आपस में कॉमन फैक्टर हो गया चार। नेक्स्ट, समय सीमा समाप्त हो गई, बहुत बढ़िया। देखो किस तरह का प्रश्न है, सोलह के कितने एक चौथाई हैं, कितने एक चौथाई हैं, किसके, सोलह के, तो एक सौ चौसठ।
सिक्सटी है गजब। ये प्रश्न आया था, दुनिया हिल गई थी, करा दिया था मैंने आपको पहले ही, लेकिन फिर भी मैं अब बता रहा हूं क्योंकि चीजें नहीं समझ में आती हैं अचानक से। है इतना सा क्वेश्चन लेकिन पेपर में आ जाता है तो बच्चों से नहीं होते हैं ये। अगला प्रश्न, ये क्या नाम है? महाकाल का लाडला, माँ का मगरमच्छ। मतलब कोई इनका नौकरी देने वाला पढ़ ले इनका नाम कि भाई ये यूजर नेम लेके बैठा है, ये सोच का पता लग जाएगा भाई। अब देखो कितना प्यारा प्रश्न है, इक्यावन और पिचासी का जो एचसीएफ है, अब वो साफ साफ पता लग रहा है सत्रह ही है, वो किसके बराबर है? इक्यावन एम माइनस पिचासी। ओहो, पिचासी और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ दो बराबर इक्यावन एम, तो एम की वैल्यू आ गई दो। Most famous question of HCF जो हर शिफ्ट में लगभग फ्रीक्वेंटली दो तीन शिफ्ट में पूछा गया था और काफी प्यारा प्रश्न था, समझ में नहीं आया था बच्चों को पहले तो। नेक्स्ट, बोला गया है इसका माध्य बता दो, तो माध्य कैसे निकालेंगे? एम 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 एम, तो पांच हो गया, एक दो तीन चार पांच। तो भाई देखो इसका तो एम ही रह जाएगा क्योंकि बटे पांच करेंगे बात बराबर है, एक दो तीन चार पांच। अब यहां देखो ये पांच खत्म, यानी कि एक देकर जाएगा, या सॉल्व कर लो, पांच और तीन आठ और छह चौदह, चौदह और नौ तेईस, तेईस और दो पच्चीस और दस पैंतीस का बटे पांच करेंगे सात। तो डायरेक्ट निकाला है मैंने, मैंने ऐड करके संख्या का डिवाइड नहीं किया। मैंने देखा कि पांच एम आ रहे हैं तो बटे पांच तो होगा तो एम रह जाएगा, और इनको जोड़ा तो पैंतीस आ रहा था, पांच का भाग दूंगा तो सात रह जाएगा, तो एम प्लस सात हो गया। नेक्स्ट, ये सब पेपर में आया था भाई, गजब के प्रश्न आए थे सारे के सारे। अब ये सारी चीजें बढ़िया कराने वाला हूं, कर एक बेहतरीन सरप्राइज होगा, आपको पता चलेगा कि कैसे ये सब चीज होंगी, क्या होगा, सब पता चलेगा।
तो क्या करें भाई, इस तरह का एक स्केल दे रखा है भाई। इसका क्या मतलब होता है सर, एक रेशो और पंद्रह हजार पैमाना है। इसका साफ साफ मतलब है कि दो शहरों के बीच की दूरी अगर छह सेंटीमीटर है तो वास्तविकता में कितने किलोमीटर है। तो मैं चाहता हूं कि अगर मैं एक सेंटीमीटर की बात करूं तो एक सेंटीमीटर मुझे यहां किसके बराबर दे रखा है, पंद्रह हजार सेंटीमीटर के बराबर। सर सेंटीमीटर ही क्यों लिया, क्योंकि आपको जो रिलेशन दे रखा है वो सेंटीमीटर से स्टार्ट है। तो अगर आप इसको कुछ भी यूनिट मान, क्योंकि यहां कोई यूनिट नहीं है ना, आपको अगर सेंटीमीटर में मानना था तो आपने एक सेंटीमीटर और इसको भी पंद्रह हजार सेंटीमीटर के बराबर मान लिया। तो अगर मैं एक सेंटीमीटर को देखता हूं तो ये किसके बराबर हो गया, डेढ़ सौ मीटर के। वाह सर। अगर मैं एक सेंटीमीटर को देखता हूं तो ये किसके बराबर हो गया, किलोमीटर के लिए पॉइंट वन फाइव किलोमीटर, हजार का भाग दे दिया, पॉइंट वन फाइव किलोमीटर। अब आपको किलोमीटर में पूछा है, लेकिन एक सेंटीमीटर की वैल्यू है, तो एक सेंटीमीटर बराबर जीरो पॉइंट वन फाइव किलोमीटर है, तो छह सेंटीमीटर जो पैमाने में है वह कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन फाइव इंटू छह किलोमीटर, पंद्रह छिकी नब्बे, यानी कि point nine kilometre. Option number C. कैसा लगा मेरे प्यारे मित्रों, मजा आया, अच्छा लगा? ये बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट हैं, पेपर में आए थे तो एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे और दोबारा भी आएंगे, है ना, क्योंकि जो पैटर्न अगर एग्जामिनर पकड़ लेता है तो उसे वह हर बार रिपीट करता है साल दर साल। और अगर सेवंथ फेज का एग्जाम होता है और ग्रुप डी का एग्जाम होता है तो आपके यहां सेशन से, केवल मैंने अभी दो ही सेशन लिए और रात को आठ बजे वाले से, तो पूरा मामला सेट है। और उसके साथ साथ इन दो सेशन से कम से कम आप पांच नंबर प्लस हो गए हो, ये ध्यान रखना, ये मेरी गारंटी है, आज भी बोल रहा हूं और आप ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। तो ये प्यारा सा प्रश्न था और ये मैंने पूरा डिटेल में करवाया भी है। अगला प्रश्न ये लीजिए। आप ये जानते हैं भाई कि जब कभी भी ऐसा एक्सप्रेशन आ जाए तो ये होता क्या है, जब टू की पावर एक्स है, घातांक और करनी का कॉन्सेप्ट है, इसको हम यही तो लिखते हैं टू की पावर माइनस वन प्लस टू की पावर एक्स इंटू, क्योंकि घाते जब मतलब पावर जब बेस अगर गुणा में होता है तो घातें जुड़ जाती है, तो मैंने इसको अलग कर दिया क्वेश्चन को सॉल्व करने के पर्पज से। अब मैं टू की पावर एक्स को इंडिविजुअली कॉमन ले लेता हूं और ये कितना हो गया one by two plus two बराबर तीन सौ बीस। तो टू की पावर एक्स पांच बटे दो देखो आ गया ना काम, मैंने कहा था ना आपसे ये बहुत काम आता है। 128 हो गया तो आप जानते हैं 2 की पावर x बराबर 128 तभी होगा आपको जब टिप्स पर याद होगा कि x बराबर 7 लेना है। तो कल मैंने लिखाई भी इसलिए थी चीजें कि वो क्या एक्सपीरियंस से पता लग जाता है। नेक्स्ट, ये लीजिए आपकी कोऑर्डिनेट भी आई थी, आपको पता ही नहीं चलता क्या क्या आ जाता है पेपर में, क्योंकि आप तो छोड़ने में बिलीव रखते हो ना भाई। तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। ए और बी के कोऑर्डिनेट आपको दे रखे हैं और पूछा गया है कि ए और बी के बीच की दूरी, तो आप जानते हो यार x one y one x two y two, तो x two minus x one तो यहाँ कितना हो जाएगा 24 कॉस स्क्वायर थीटा प्लस 24 साइन थीटा का होल स्क्वायर, क्योंकि वही बचेगा। तो यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि ये हो जाएगा पांच सौ छिहत्तर sine cos square plus sine square, तो ये तो वन होता है और ये वन हो गया तो पांच सौ छिहत्तर का ही आएगा 24, तो four twenty four will be your right answer of this question. Directly कर सकते थे। तो भाई साहब जल्दी से बता दीजिए कैसा लगा ये अमेजिंग सेशन, और कल क्या धमाकेदार होने वाला है और आज क्या होने वाला है। तो देखो साढ़े बारह बजे तो क्रैक द मैथ होता ही है, कल एक बहुत बड़ा सरप्राइज आप लोगों के लिए आएगा, आप खुश हो जाओगे, मतलब amazing all government exam aspirants के लिए अमेजिंग सरप्राइज आपके सामने मैं रखने वाला हूं। कल प्रातः ग्यारह बजे सब लोग लाइव ही आना, तभी मजा आएगा और तभी वो एनर्जी ट्रांसफर हो पाएगी आप लोगों तक, ये मेरा वादा है। आगे चलते हैं। इस शनिवार, इस शनिवार मैंने आपके लिए लगाई है तीन क्लास, जो कि टॉप क्लास स्क्वायर और स्क्वायर रूट Unacademy पर होंगी ये क्लास, ध्यान रखना, हमेशा की तरह शनिवार को होती है। और पांच बजे अलजेब्रा की कंप्लीट थ्योरी पढ़ाऊंगा और आठ बजे कैच द मैथ कराऊंगा। ये इस शनिवार का प्लान है और कैच द मैथ तो डेली चलता है। अभी क्रैक द मैथ होगा साढ़े बारह बजे और आज दोपहर में दो बजे ग्रामीण बैंक वालों के लिए काफी खास कुछ आने वाला है कि एक अटेम्प्ट में कैसे क्लियर करें, क्या एक प्रॉपर strategy होगी उनके लिए, वो सब मैं बताऊंगा। डेली रात को आठ बजे एक पेपर होता है, वो इसी बिहाफ पर लिया गया है कि आपके प्रीवियस ईयर में कैसे प्रश्न आए हैं। तो ये पेपर आप डेली दें जिससे कि आपको डेली प्रैक्टिस का मौका मिले और आप खुद को इंप्रूव कर पाएं और हर एक दिन कुछ ना कुछ सीख कर जाएं। मैथ का पेपर एक डेली पेपर Unacademy पर रात को आठ बजे जरूर लगाएं कैच द मैथ में। साहिल टेन कोड लगाकर आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर SSC exam में जाकर मेरी प्रोफाइल में जाकर मुझे फॉलो करके एट पीएम वाला सेशन देखना है। अगर कोई इनवाइट कोड पूछे तो साहिल टेन लगा देना बिना पूछे, ठीक है। चलिए साथ के साथ आप मेरे बेहतरीन फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं, जो कि बहुत जरूरी है, बहुत ही आवश्यक है। आप मेरे फाउंडेशन बैच से जुड़ेंगे तो आपको उस लेवल का कंटेंट मिल जाएगा जो आप किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए पर्याप्त है। और सबसे जरूरी चीज, आप तैयार हो जाएंगे उस बेसिक लेवल के लिए एडवांस लेवल तक। सब कुछ मिलेगा आपको, सब कुछ। और ना केवल मैथ मिलने वाली है, अन्य सभी विषय भी उसी प्राइस में मिलने वाली है। तो मेरे फाउंडेशन बैच से आज ही जुड़कर अपने आप को पढ़ाई में लगा लें। ट्रिग्नोमेट्री स्टार्ट होने वाला है, वहां पर काफी अच्छे से पढ़ेंगे। मैथ, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश नया शुरू हो गया सब कुछ। और 24 महीने और 12 महीने का कोर्स लेकर साहिल टेन लगाकर मेरे मेरे कोड से जुड़ जाना और मुझे पता लग जाएगा, फिर मैं आपको अपने आप में ग्रुप में जोड़ लूंगा उस तरह से। प्रोसीड टू पेपर जाकर क्रेडिट पॉइंट रिडीम कर लेना, हो जाएगा काम। तो साहिल टेन कोड लगाकर जुड़िए, आप जुड़ जाएंगे और आपको ऑफर भी मिल जाएगा। साहिल टेन कोड लगाकर कॉम्बो लेते हो तो भी, और कोई कॉम्बैट अगर लगाते हो तो वहां पर भी आपको पार्टिसिपेंट बनना है कॉम्बैट में, तो साहिल टेन लगाकर स्कॉलरशिप टेस्ट दे सकते हो Unacademy पर। ये मेरा Telegram है, यहाँ मेरे से आप कनेक्ट हो सकते हो, स्टूडेंट आपस में डाउट डिस्कस कर सकते हैं, ये सब चीजें, ठीक है। तो लाइक करिए, शेयर करिए और मिलूंगा अभी क्रैक द मैथ में साढ़े बारह बजे। आपको बड़ा मजा आएगा, ये मेरा बिल्कुल मानना है, और आप कुछ बेहतर सीखने वाले हैं और ये ध्यान रखिएगा। तो है ना, तो अच्छे से पढ़ाई करो, सेशन को लाइक करो, शेयर करो, मजे से पढ़ो और कल बड़े धमाके के लिए एक्साइटेड रहो, क्योंकि आप सभी एस्पिरेंट, चाहे वो यूपीएससी का हो चाहे वो ग्रुप डी का हो, हर किसी के लिए कुछ है कल। तो बढ़िया बात है ना, इसमें कोई बुराई नहीं है। अच्छा मिलने के लिए तो कुछ जरूरी है, आपको बस आना है लाइव, और मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर दीजिएगा, ये मैं आपसे चाहता हूं। तो take care, love you all. और मेरे साथ रात को आठ बजे वाला सेशन सबको लेना है, मैं पहले ही बोल रहा हूं, फिर मत कहना सर आप बताया नहीं, मैं डेली बताता भी हूं। Unacademy पर होता है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाती है, फ्री सेशन है। लव you, bye, मिलते हैं साढ़े बारह, फिर उसके बाद में फाउंडेशन बैच में और बहुत।